Supply Chain Management. आपने कहा सर Supply Chain Management क्या होता था? मैंने कहा दोस्तों Supply Chain Management के अंदर हम लोग बहुत आसान सी बात करते थे। हमें को हमें क्या बोला था, ग्लोबल Supply Chain Management में कुछ हमारे को एट प्रोसेसेस बताई थी, की एट प्रोसेस। और एक मैंने बहुत ही आसान सी आपको यहाँ पे एक बुक थी साफा सिंधी एंड माइकल रॉय के हिसाब से, पेज नंबर अगर आपको याद हो 249 पे, टू डैश फोर्टी नाइन पे, उसके अंदर एक बहुत अच्छा एक कॉलम लिखा हुआ था, उसको मैंने यहाँ पे कॉपी किया था और मैंने आपसे कहा था कि आप वो प्लीज़ पढ़िएगा, उससे आपको एक ही बार में हर प्रोसेस का मीनिंग समझ में आ जाएगा कि कौन सी प्रोसेस क्या करती है। जैसे Product Development एंड Commercialization का वर्क क्या होता है, वो नए products बनाती है और उसका वर्क होता है जल्दी से जल्दी उस नए प्रोडक्ट को मार्केट में लॉन्च करना। फिर आपने कहा सर Demand Management ये बताती है कि कितना आपका बेसिकली आपको जो Demand Management प्रोसेस क्रिएट करनी है अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, वो क्या बताएगी, वो ये कैलकुलेट करेगी कि एस्टिमेटेड क्या डिमांड किस टाइम पर किस पीरियड में होने वाली है। फिर वो Demand Management लेके जाएगी, उस डिमांड को बताएगी अपनी कि इस इस टाइम पे होने वाली है मैन्युफैक्चरिंग फ्लो वाले को, ताकि वो रॉ मटेरियल वगैरह ऑर्गेनाइज कर सके और वो ये देख सके कितना मेरे पास स्टॉक वगैरह है, कितना है, और उसके हिसाब से वो Demand Management को फिर से बताएगी कि क्या हमारे पास है। Demand Management अब स्टॉक वगैरह को दिमाग में रखते हुए ये कहेगी यार मैन्युफैक्चरिंग फ्लो वालों से कि ठीक है आप इतने इतने यूनिट्स प्रोड्यूस कर दीजिए, आपके पास इतना स्टॉक है, इतना टाइम लगेगा, ये लगेगा, इसके हिसाब से अपने यूनिट्स प्रोड्यूस कर दीजिए। और फिर Manufacturing Flow Management वगैरह क्या करेगी, वो कहेगी ठीक है मैं इस इस तारीख को इतने इतने यूनिट्स प्रोड्यूस कर दूंगी क्योंकि मेरे पे इतना इतना स्टॉक है। तो ये आपने कुछ प्रोसेसेस सीखी जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी सिंपल है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में होती हैं। ठीक है, ये प्रोसेसेस होंगी तभी आप यहाँ तक पहुंचेंगे। इसके अपार्ट आपको मालूम है इसके अपार्ट कौन-कौन सी प्रोसेसेस होती हैं। आप कहोगे सर Order Fulfillment, आपके पास जब भी कस्टमर का ऑर्डर आएगा आपका Order Fulfillment से होगा, और Order Fulfillment का मतलब कि जब भी ऑर्डर आ रहा है आप कितनी स्पीड से उसको फुलफिल करके दे रहे हैं, आपकी वेयरहाउस में जो यूनिट्स पड़े हुए हैं उसको यूज़ करते हुए आप जल्दी से जल्दी कस्टमर को कैसे रिस्पॉन्स दे रहे हैं, क्या ईमेल भेज रहे हैं, किस तरीके से ट्रैकिंग दे रहे हैं, एटसेट्रा। ठीक है, मतलब आप टाइमली जो ऑर्डर आया है उसको आप फुलफिल कर रहे हैं, that is the basic purpose. आप इसलिए हमें सप्लायर के साथ बहुत अच्छे रिलेशनशिप बनाने पड़ेंगे। तो आप कहेंगे Supplier Relationship Management इसको कहते हैं। आप कहेंगे हमें एसएलए साइन करना पड़ेगा। एसएलए का मतलब मैंने आपको बताया था, एसएलए आपको बाद में पढ़ेंगे हम। और क्या था, आपने कहा पीएसए भी साइन करना पड़ेगा। पीएसए का मतलब क्या था, पीएसए का मतलब अभी एसएलए आज ही पढ़ेंगे नीचे। आपने कहा कि सर पीएसए क्या होता था, पीएसए को समझिए। पीएसए के अंदर हम करते थे प्रेफर्ड सप्लायर एग्रीमेंट, क्योंकि दस सप्लायर हैं, हमने एक सप्लायर से कहा भाई तेरे साथ ही टिके रहेंगे, जैसे डेमिंग ने हमें सिखाया है कि भाई तेरे साथ ही लॉन्ग टर्म में काम करेंगे, तेरे साथ ही जीना है, तेरे साथ ही मरना है, आगे बता तेरे को मैं प्रेफरेंस दे रहा हूं तो तू मेरे को क्या बेनिफिट दे रहा है। वो कहता है क्योंकि आप मुझे प्रेफरेंस दे रहे हैं मैं आपको कम कॉस्ट में गुड्स देने को तैयार हूँ, क्योंकि आप मुझे प्रेफरेंस दे रहे हैं मैं आपको क्या करने को तैयार हूं, मैं आपको कम कॉस्ट में गुड्स देने को तैयार हूं। तो आपने कहा ठीक है सर, पीएसए हमने साइन कर लिया।
अब आपने कहा कि सर इससे सप्लायर भी खुश क्योंकि उसको मालूम है लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बन गया, हम भी खुश क्योंकि हमें मालूम है सप्लायर हमें अच्छी क्वालिटी के गुड्स कम कम कॉस्ट पे देगा, एंड सप्लायर भी हमारे साथ फिर मेहनत करेगा, अगर उसको लगता है कहीं इनोवेशन या किसी इंप्रूवमेंट की जरूरत है वो हमें डेफिनेटली गाइड करेगा। सेम चीज हम करते हैं अपने कस्टमर के साथ, हम पीएसए साइन करते हैं। कस्टमर, हमारा कस्टमर जरूरी नहीं है कंज्यूमर हो, मे बी वो कस्टमर एक पर्टिकुलर मैन्युफैक्चरर हो, मे बी वो कस्टमर हमारा रिटेलर या होलसेलर हो, वो कोई भी हो सकता है। उसके साथ हम यही चीज साइन करते हैं, उसी के साथ हम यही चीज बिल्कुल जो कस्टमर रिलेशनशिप हम, हम सप्लायर के साथ रिलेशनशिप मेंटेन कर रहे हैं, सेम सिमिलर तरीके की रिलेशनशिप हम Customer Service Management के साथ करते हैं, जिसमें हम बेसिकली समझाते हैं कस्टमर को कि देखो हम इस स्टेट पे टाइमली डिलीवरी करके देंगे, अच्छी क्वालिटी के देंगे, बाकी उसे बेटर देंगे, आप हमारे साथ लॉन्ग टर्म पे आ जाइए, हम आपको एक ऐसी अप्रोच देंगे जिसमें आपको वन पर्सन से डील करना होगा, दस जनों से डील नहीं करना होगा। लास्ट है दो, रिटर्न मैनेजमेंट और Customer Relationship Management. आपको एक प्रॉपर रिटर्न मैनेजमेंट बनाना है ताकि अगर कस्टमर को कोई चीज अच्छी नहीं मिले, डिफेक्ट मिला, तो किस तरीके से रिटर्न करे, ये चीज एकदम क्लियर होनी चाहिए। और लास्ट Customer Relationship Management, उसको अब हम डील डिटेल में करने वाले हैं Customer Relationship Management.